Hello friend, welcome to study search point. मैं मुकेश सिंह आप लोगों का स्वागत करता हूं आज के इस नए वीडियो में, जो है मध्यकालीन भारतीय इतिहास के क्रम का अगला वीडियो। इससे पहले हमने भारत में मुस्लिम आक्रमण से संबंधित दो वीडियो देख लिए हैं। यदि आपने नहीं देखे हैं तो हमारी प्लेलिस्ट में जाकर वीडियो देख सकते हैं। यदि आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें, अपने दोस्तों को शेयर करें। आज हम बात करेंगे मोहम्मद गौरी और भारत में मोहम्मद गौरी के आक्रमण के बारे में हम यहाँ पर देखेंगे। गौरी से क्या-क्या प्रश्न आते हैं और गौरी को प्रश्नों के माध्यम से समझने का हम यहाँ पर प्रयास करेंगे और इसे बेहतर रूप से समझने के लिए हमने यहाँ पर मैप का इस्तेमाल किया है, जिससे इसे समझना और भी आसान हो जाएगा। चलिए आइए इसी के साथ शुरू करते हैं। सबसे पहले हम देखेंगे संसवानी वंश को और इसका मुख्य शासक होता है, इसका प्रमुख जो शासक था वो था मोहम्मद गौरी। मोहम्मद गौरी से जो है परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। जैसे कि हमने पिछली वीडियो में देखा था कि अफगानिस्तान क्षेत्र में एक प्रदेश था गजनी, और इसी गजनी गजनी में गजनी इसी गजनी प्रदेश के सुल्तान जो है मोहम्मद गजनवी द्वारा भारत पर जो है सत्रह बार आक्रमण किया गया और विभिन्न मात्रा में भारत से धन लूटकर ले जाया गया। गजनी के एक हज़ार तीस ईस्वी में मृत्यु के बाद के बाद उसके जो उत्तराधिकारी आए वो उतने मजबूत और उतने योग्य शासक नहीं बन सके। परिणाम स्वरूप गजनी वंश धीरे धीरे छोटे भागों में टूटने लगा था और इसी क्रम में गजनी प्रांत में एक प्रदेश था जिसे हम प्रदेश था गौर प्रदेश गौर प्रदेश। और इसी गौर प्रदेश में एक वंश की स्थापना होती है जिसे हम संसवानी वंश के नाम से जानते हैं, जिसका मुख्य शासक था कुतुबुद्दीन हसन। और कुतुबुद्दीन हसन के छह पुत्र थे, जिनमें से उन्हीं छह पुत्रों में से एक योग्य शासक उभर कर आता है जिसे हम शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी के नाम से जानते हैं। तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाता है कि मोहम्मद गौरी का पूरा नाम क्या था, तो वो था शहाबुद्दीन मोहम्मद गौरी। संसवानी वंश के जो मुख्य प्रमुख जो शासक था वो था कुतुबुद्दीन हसन। इसके छह पुत्र थे, इनने अपने साम्राज्य को छह पुत्रों में बांटा हुआ था, ठीक है। कुतुबुद्दीन हसन के बाद अगला जो शासक बनता है गयासुद्दीन। गयासुद्दीन का ही जो है छोटा भाई था मोहम्मद गौरी, और गयासुद्दीन ने मोहम्मद गौरी को एक हज़ार ग्यारह सौ तिहत्तर ईस्वी में जो है गजनी का शासक या सूबेदार नियुक्त किया था। तो मोहम्मद गौरी आपसे पूछा जाएगा कि मोहम्मद गौरी कहाँ का शासक था, तो वो था गजनी का। मोहम्मद गौरी गजनी का सूबेदार या शासक कब बना पूछे पूछा जाएगा तो उस, उसका आंसर होगा ग्यारह सौ तिहत्तर ईस्वी में। अब हम पढ़ेंगे मोहम्मद गौरी को। मोहम्मद गौरी को पढ़ने से पहले हमें मोहम्मद गौरी के बारे में उनके उद्देश्य क्या था, क्यों भारत पर आक्रमण किया था। देखो, मोहम्मद गौरी एक महत्वाकांक्षी शासक था, ठीक है, एक योग्य शासक था।
उसका जो उद्देश्य था वो साम्राज्य का विस्तार करना था। वहीं दूसरी ओर अगर हम देखें तो इससे पहले जो है गजनवी का जो मुख्य उद्देश्य था वो भारत में धन लूटना था। वहीं गौरी का उद्देश्य जो है भारतीय सीमा में मुस्लिम साम्राज्य का विस्तार करना हो गया था। इसी क्रम में गौरी द्वारा जो है भारत में पहला आक्रमण जो है मुल्तान पर ग्यारह सौ पिछहत्तर ईस्वी में किया जाता है और जो कि भारत में गौरी का पहला आक्रमण माना जाता है था। ठीक है, और इस आक्रमण गौरी की विजय होती है, जिससे खुश होकर अब वह भारतीय सीमा के मध्य भारत में जो कन्नौज वाला जो क्षेत्र है वहाँ पर अपने साम्राज्य, वहाँ तक का अपने साम्राज्य का विस्तार करना चाहता था। इसी उद्देश्य को लेकर वह भारत पर बार-बार आक्रमण करता रहा। गौरी के आक्रमण अब यहाँ पर हम पढ़ेंगे। गौरी के आक्रमणों को पढ़ने से पहले हमें गौरी के आक्रमण के समय भारत की क्या स्थिति थी उसको जानना होगा, क्योंकि इससे संबंधित क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछे जाते हैं, परीक्षा की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण भी हैं। देखो, गौरी के आक्रमण, भारत पर आक्रमण के समय मुल्तान में इस्माइली वंश का शासन चल रहा था, हालाँकि इसके शासक का जो है जानकारी नहीं मिलती है। वहीं लाहौर में यामिनी वंश का खुसरो मलिक था, ठीक है, चल रहा था। गुजरात में चालुक्य वंश जिसका शासक था भीम सेकंड, और कन्नौज में गहड़वाल वंश चल रहा था जिसका शासक था वो था जयचंद, और बंगाल में सेन वंश चल रहा था जिसका प्रमुख शासक था वो था लक्ष्मण सेन। वहीं अजमेर में चौहान वंश का शासक था, यहाँ का महान राजपूत शासक जो था वो था पृथ्वीराज चौहान। यह इस समय भारत का सबसे शक्तिशाली शासक था, ठीक है। जो गौरी के आक्रमण के समय भारत की जो सबसे शक्तिशाली जो शासक रहा है गौरी के आक्रमण के दौरान वो था पृथ्वीराज चौहान ही था। वहीं दूसरी ओर दिल्ली में भी चौहान वंशी ही थे। इसके पीछे एक छोटी सी कहानी ये थी कि पृथ्वीराज चौहान के जो पिता थे उनका विवाह दिल्ली के तोमरों के यहाँ हुआ था। साथ ही दिल्ली और अजमेर के जो बीच जो है वैवाहिक संबंध भी थे, संबंध भी रहे हैं। दिल्ली के तोमर शासक अनंतपाल पृथ्वीराज चौहान के नाना थे और उनकी कोई संतान नहीं थी, जिस कारण दिल्ली का उत्तराधिकारी जो है पृथ्वीराज चौहान को घोषित किया गया था। और इसी प्रकार दिल्ली पर भी चौहान का शासन रहा है। हालाँकि आपको पता होगा कि दिल्ली की स्थापना तोमरों के द्वारा की गई और इस दौरान पृथ्वीराज तृतीय ने जो है दिल्ली में जो है गोविंद राज को गद्दी पर, मतलब गोविंद राज को वहाँ का प्रतिनिधि बनाया हुआ था। ये थी मोहम्मद गौरी के भारत के आक्रमण के समय भारत की स्थिति। अब यहाँ से एक क्वेश्चन किस प्रकार पूछता है कि मोहम्मद गौरी के आक्रमण के समय जो है मुल्तान में कौन सा वंश चल रहा था, या मोहम्मद गौरी के आक्रमण के समय लाहौर में कौन सा वंश चल रहा था, या वहाँ का शासक कौन था, मोहम्मद गौरी के समय गुजरात का शासक कौन था, चालुक्य वंश चल रहा था, वहाँ का शासक भीम सेकंड था, या कन्नौज का शासक कौन था, ठीक है, जयचंद। बंगाल का शासक कौन था, लक्ष्मण सेन। अजमेर का शासक कौन था, पृथ्वीराज चौहान। दिल्ली का शासक कौन था, पृथ्वीराज चौहान। ठीक है, यहाँ से क्वेश्चन पूछा भी गया है।
चलिए आइए देखते हैं कुछ। देखो कुछ स्थान दिए हैं यहाँ पर वंशों और शासक, ठीक है। गौरी के आक्रमण स्थान, मुल्तान में इस्माइली वंश था, लाहौर में यामिनी वंश जिसका शासक था खुसरो मलिक, गुजरात में चालुक्य वंश चल रहा था जिसका शासक था भीम सेकंड, अजमेर में चौहान वंश चल रहा था जिसका शासक था पृथ्वीराज चौहान, दिल्ली में तोमर और चौहान वंश जिसका शासक नियुक्त किया गया था, वहाँ का प्रतिनिधि बनाया था गोविंद राज को, ठीक है। तराइन के पहले युद्ध में जो है गोविंद राज भाग भी लेंगे, दूसरे युद्ध में भी भाग लेते हैं। कन्नौज गहड़वाल वंश चल रहा था, जयचंद शासक था वहाँ का। बंगाल में सेन वंश और लक्ष्मण सेन। और भारत में इस समय सबसे शक्तिशाली जो राजा था वो था राजपूत शासक पृथ्वीराज तृतीय या पृथ्वीराज चौहान, ठीक है। अब गौरी के भारत में आक्रमण, देखो जैसे कि अभी मैंने बताया गौरी के जो भारत में पहला आक्रमण था वो था मुल्तान में ग्यारह सौ पिचहत्तर ईस्वी में। आपसे पूछा जाएगा कि गौरी ने भारत पर पहला आक्रमण कब किया था, तो वो किया था ग्यारह सौ पिचहत्तर ईस्वी में। और कहाँ पर किया था? मुल्तान में। बहुत ज़रूरी है मुल्तान भी याद करना, कहाँ पर किया था? मुल्तान में। देखो मुल्तान में उसकी विजय होती है, जिससे खुश होकर अब वह कन्नौज तक का अपने साम्राज्य का विस्तार करना चाहता है और इसी उद्देश्य को लेकर वह भारत पर जो है दूसरा आक्रमण इस गुजरात से होते हुए करना चाहता है कन्नौज तक। गुजरात में इसकी भिड़त होती है चालुक्य वंशी भीम सेकंड से, जहां पर आबू का युद्ध लड़ा जाता है ग्यारह सौ अठहत्तर के आसपास, जिसमें जो है गौरी की हार होती है और गौरी पुनः जो है वापस चला जाता है। एक महत्वाकांक्षी शासक था, योग्य शासक था, तो वो पुनः भारत पर आक्रमण लगातार करता रहता है। तो ये था उसका उद्देश्य। तो आपसे पूछा जाएगा कि जो पहला आक्रमण किया था गौरी का, गौरी का भारत में पहला आक्रमण था वो कहाँ था? मुल्तान में। और कब किया था? ग्यारह सौ पिछहत्तर ईस्वी में। और यहाँ पर कौन सा वंश चल रहा था? इस्माइली वंश। और गौरी जो है गोमल दर्रे से होते हुए भारत प्रवेश करा था इसने। गौरी का दूसरा आक्रमण गुजरात पर होता है, ठीक है। दूसरा जो होता है वो गुजरात पर होता है, कब? ग्यारह सौ अठहत्तर ईस्वी में। और किस किस के बीच होता है? वो होता है मुल्कराज द्वितीय, भीम द्वितीय के, ठीक है। मुल्क भीम, भीम सेकंड जो थे, इनको मूल भीम जो सेकंड थे इनको मुल मुल्क राज द्वितीय के नाम से भी जाना जाता है, ठीक है। तो कंफ्यूजन होने की जरूरत नहीं है, जिसमें गौरी की हार होती है, ठीक है। और ये आबू का युद्ध लड़ा गया था। तो आपसे पूछा जाएगा कि गौरी की जो है भारत में पहली जो हार थी वो यहीं पर थी, गुजरात अभियान, चालुक्य शासक भीम सेकंड मुल्कराज द्वितीय, जिन्होंने हराया था गौरी को, ठीक है। बहुत महत्वपूर्ण है कि गौरी की भारत में पहला आक्रमण कब हुआ था, तो ग्यारह सौ पिछहत्तर में, और कहाँ पर किया था? मुल्तान में। जबकि गौरी की भारत में पहली जो हार हुई थी वो हुई थी गुजरात में, ठीक है। और किसने हराया था? भीम द्वितीय ने या मुल्कराज द्वितीय ने, ठीक है। ग्यारह सौ अठहत्तर में गौरी की पहली हार हुई थी भारत में। इसके बाद गौरी ने जो है पुनः अपने गौड़ प्रांत चला जाता है, ठीक है, गजनी चला जाता है और पुनः भारत पर आक्रमण करने की योजना बनाता है और इसी क्रम में वो भारत पर बार बार आक्रमण करता है। इसके बाद वो भारत पर आक्रमण करता है सिंध में।
सिंध प्रांत में। ग्यारह सौ पिचहत्तर में गौरी का जो है सिंध पर अधिकार होता है, ठीक है, अधिकार हो जाता है, जीत जाता है। उसके बाद लाहौर पर आक्रमण करता है ग्यारह सौ छियासी में और यामिनी वंश का वहाँ पर अंत करता है। खुसरो मलिक जो होते हैं उनको, उसको जो है परास्त कर देता है और यामिनी वंश का वहाँ पर अंत कर देता है, अपने अधिकार क्षेत्र में ले लेता है। और इसके बाद वो, इसके बाद होता है शुरू, ठीक है, महत्वपूर्ण। देखो तराइन, इसके बाद जो लड़ा जाता है वो तराइन का युद्ध लड़ा जाता है। तराइन ये ये हरियाणा में एक क्षेत्र है, वहाँ पर युद्ध लड़ा जाता है और ये युद्ध लड़ा जाता है ग्यारह सौ इक्यानबे ईस्वी में। और किस किस के बीच ये लड़ा जाता है? गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच, जिसमें गौरी की हार होती है। और दिल्ली का शासक जो गोविंद राय था उसने इस युद्ध में भाग लिया था, ठीक है। इस युद्ध के हार के बाद गौरी वापस चला जाता है और पृथ्वीराज जो चौहान होता है वो सोचता है कि मैंने ये युद्ध जीत लिया, अब शायद गौरी वापस नहीं आएगा, जिस कारण वो युद्ध की कोई योजना नहीं बनाता है। जबकि गौरी जो होता है पुनः भारत पर आक्रमण करने की योजना बनाता है और वहाँ पर भारी मात्रा में तैयारी करता है, अपनी सेना को तैयार करता है। और इसी दौरान जो है आपका चंदावर जो कन्नौज वाला जो क्षेत्र है, कन्नौज वाला जो क्षेत्र है, वहाँ पर जो गहड़वाल वंश के जो शासक थे जयचंद, उनके और चौहानों के बीच संबंध अच्छे नहीं थे, क्योंकि जो गह, गह, गहड़वाल जो शासक जो जयचंद था उसकी पुत्री संयोगिता को पृथ्वीराज चौहान भगाकर ले आए थे, जिस कारण दोनों के बीच में रंजिश बनी हुई थी, ठीक है, अच्छे संबंध नहीं थे। और इसी का फायदा जो है मोहम्मद गौरी उठाता है और जयचंद जो है भारत पर पुनः आक्रमण करने की अपील करता है। इसी को देखते हुए मोहम्मद गौरी जो है तराइन का द्वितीय युद्ध लड़ा जाता है मोहम्मद गौरी और पृथ्वीराज चौहान के बीच, ठीक है, ग्यारह सौ बयानबे ईस्वी में। जो आपसे पूछेगा तराइन कहाँ पर पड़ता है तो ये हरियाणा में पड़ता है, ठीक है, और जिसमें पृथ्वीराज चौहान की जो है हार हो जाती है और उसमें मृत्यु हो जाती है, ठीक है। और इस युद्ध में भारत में मुस्लिम सत्ता की स्थापना होती है और गौरी को भारत में मुस्लिम सत्ता का संस्थापक माना जाता है, ठीक है। आपसे पूछा जाएगा कि तराइन का पहला युद्ध कब लड़ा गया, तो वो लड़ा गया था ग्यारह सौ इक्यानवे में। किसकी जीत हुई थी? मोहम्मद सॉरी पृथ्वीराज चौहान की। जबकि तराइन का जो द्वितीय युद्ध हुआ था, द्वितीय विश्व सॉरी द्वितीय युद्ध जो हुआ था वो ग्यारह सौ बयानबे में हुआ था और इसमें जो है पृथ्वीराज चौहान की हार होती है। और इसी युद्ध के बाद भारत में मुस्लिम सत्ता की स्थापना होती है। इससे पहले जिसने जितने भी मुस्लिम आक्रमणकारी आए, चाहे तुम वो ले लो मोहम्मद बिन कासिम ले लो, मोहम्मद बिन गजनबी ले लो, उन्होंने में से किसी ने भी मुस्लिम सत्ता की स्थापना भारत में नहीं की। और भारत में जो मुस्लिम सत्ता की स्थापना हुई वो गौरी के टाइम से हुई। और भारत में मुस्लिम, आपसे पूछा जाएगा कि भारत में मुस्लिम सत्ता का संस्थापक किसे माना जाता है, तो वो माना जाता है गौरी को। काफ़ी महत्वपूर्ण है, ठीक है। या तराइन का द्वितीय युद्ध किस किस के बीच लड़ा गया? पृथ्वीराज और गौरी के बीच। कब लड़ा गया? ग्यारह सौ बयानबे ईस्वी में, ठीक है। इसके बाद गौरी का जो उद्देश्य था वो कन्नौज तक अपना साम्राज्य का विस्तार करना था, कन्नौज को जीतना था। उसी को लेकर जो है गौरी और जयचंद के बीच ग्यारह सौ चौरानबे ईस्वी में चंदावर, जो कन्नौज में ही ये जगह पड़ती है, वहाँ पर जो है चंदावर का नामक स्थान पर युद्ध लड़ा जाता है, जिसमें गौरी की विजय होती है। और कन्नौज विजय के बाद ही गौरी ने जो है लक्ष्मी की आकृति वाले जो सिक्के हैं वो चलाए थे, ठीक है, और साथ में कलमा भी लिखवाया था, ठीक है। आपसे पूछा जाएगा कि चंदावर का युद्ध किस किस के बीच लड़ा गया, तो वो लड़ा गया गौरी और जयचंद के बीच। और कब लड़ा गया? ग्यारह सौ चौरानबे ईस्वी में। और किसकी विजय के बाद जो है गौरी ने लक्ष्मी की सिक्के या आकृति वाले सिक्के चलाए थे, वो चलाए थे चंदावर के युद्ध के बाद। या डायरेक्टली पूछ सकता है निम्न में से किस मुस्लिम आक्रमणकारी, किस मुस्लिम शासक ने जो है लक्ष्मी के आकृति वाले सिक्के चलाए थे, वो चलाए थे गौरी ने। और इसी के बाद गौरी अंतिम बार जो है भारत में बारह सौ पाँच ईस्वी में आया, जिसमें खोखरों के बीच जो है उसका युद्ध होता है, वापस लौटता है वापस लौटता है तो खोखरों से उसका संघर्ष हो जाता है। और पंद्रह मार्च बारह सौ छः में जो है खोखरों के द्वारा दयमक दयमक नामक स्थान पर जो है इसकी हत्या कर दी जाती है। इसी से, इसी के साथ गौरी का जो है अंत हो जाता है। देखो जो तराइन का पहला युद्ध लड़ा गया था, सॉरी तराइन का जो दूसरा युद्ध लड़ा था, उसमें उसके दो सेनापति थे, एक का नाम था कुतुबुद्दीन ऐबक, दूसरा दूसरे का नाम था इख्तियारुद्दीन मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी, जिसे बख्तियार खिलजी कहते हैं, ठीक है। बख्तियार खिलजी और कुतुबुद्दीन ऐबक, जो तराइन का दूसरा युद्ध लड़ा गया था ग्यारह सौ बयानबे ईस्वी में पृथ्वीराज और गौरी के बीच, ठीक है। इस युद्ध में इसके दो सेनापति आते हैं जिस कारण वो जीता है, योग्य सेनापति, एक था कुतुबुद्दीन ऐबक और एक था बख्तियार खिलजी, जो कि दोनों इसके गुलाम होते हैं और भारत में जीतने में इसका प्रतिनिधित्व करता है, ठीक है। और जो बख्तियार खिलजी होते हैं ये यहीं तक नहीं रुकते हैं, ठीक है। वापस गौरी जो है वापस चला जाता है और कुतुबुद्दीन ऐबक को दिल्ली की गद्दी पर बैठा देता है, दिल्ली, दिल्ली की गद्दी सौंप देता है कि आप देखिए मैं वापस आऊँगा, तब तक मैं गौ जो है गौरी प्रांत मतलब गजनी प्रांत में होके आता हूँ। इसी दौरान उसकी रास्ते में मृत्यु हो जाती है। इसके बाद जो है कुतुबुद्दीन ऐबक जो है दिल्ली की गद्दी पर बैठ जाता है और एक नए वंश की स्थापना करता है जिसे हम गुलाम वंश के नाम से जानते हैं। दूसरी ओर जो बख्तियार खिलजी था वो वहीं तक सीमित नहीं रहता है, वो बंगाल और बिहार को जीतते हुए चलता है। और इसी दौरान बिहार में उसने नालंदा विश्वविद्यालय या विक्रमशिला विश्वविद्यालय का तहस नहस किया था और उसे जला दिया था। आपसे पूछा जाएगा कि नालंदा विश्वविद्यालय या को किसने जलाया था, ध्वस्त किसने किया था, तो वो क्या था, बख्तियार खिलजी ने, ठीक है। बंगाल और बिहार पर विजय किसने प्राप्त की थी, तो वो की थी बख्तियार खिलजी ने, ठीक है। आपसे पूछा जाएगा कि गौरी के किस दास ने बंगाल बिहार पर विजय प्राप्त की थी? तो वो की थी बख्तियार खिलजी की। एक बार एक क्वेश्चन पूछा गया है। और बंगाल में इस समय जो शासक चल रहा था सेन वंश का, उसका शासक था लक्ष्मण सेन। और इसी के दरबार में एक कवि रहता था जयदेव, जिसने गीत गोविंद की रचना भी की थी। तो ये था हमारा आज का टॉपिक। यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा हो तो हमारा चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को प्रेस करें। और यदि आपको हमारा वीडियो अच्छा लगा है, अपने सुझाव जो है कमेंट बॉक्स पर लिखें। और इसी के साथ हम मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद।